हफ्ते में एक दिन बस एक चम्मच लगा लो, बाल भयंकर लंबे घने होंगे, सौ परसेंट गारंटी है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे बेजान हो चुके हैं या आपके बालों की लंबाई नहीं बढ़ रही है, hair फॉल रुक नहीं रहा है, या जो बाल आपके यहाँ पर जड़ से चले गए हैं या असमय आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं, तो ऐसे में ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा कारगर है आपके बालों के लिए। अगर आप इसे सही तरीके से यूज़ करेंगे तो ये कोई अमृत से कम नहीं है आपके लिए। तो video acha lage to video ko like कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है करी लीव्स। तो यहाँ पर बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि मैम करी लीव्स या यानी कि करी पत्ता क्या होता है। तो हमारे यहाँ पर इसको करी पत्ता बोला जाता है, बहुत से लोग इसको मीठी नीम भी बोलते हैं। तो आप क्या बताइएगा कमेंट करके कि इसको क्या बोला जाता है। तो सबसे पहले आपको इसे अच्छे से धुल लेना है ताकि इसकी धूल मिट्टी वगैरह जो होती है वो सारी निकल जाए। इसके बाद हम इसकी पत्तियों को अलग कर लेंगे और जो इसके डंठल है उसको हम यहाँ पर अलग करके रख देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप जानते हैं करी पत्ता हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है। प्रोटीन, विटामिन और बीटा कैरोटीन जैसे पोषक तत्वों से भरपूर करी पत्ता बालों को मजबूत करता है और उन्हें लंबा, घना व खूबसूरत बनाता है। साथ ही ये antioxidant, anti diabetic, anti histaminic, anti bacterial जैसे गुणों का अच्छा स्रोत है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन और आयरन की बहुत ही अच्छी मात्रा होती है। ये सारी चीज़ें हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ये बालों को जड़ों से मजबूत कर उन्हें बढ़ने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके पत्तों को मैंने इस तरीके से निकाल कर रख लिया है। इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पर ली है आंवला लीव्स। तो ये आंवले की पत्तियाँ हैं। ये आंवला जितना हमारे hair के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना जाता है, उसी तरीके से इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो भी हमारे hair growth को बढ़ाने में और हमारे hair फॉल को रोकने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती हैं। साथ ही हमारे बाल जो असमय सफ़ेद हो गए हैं उनको काला बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती हैं। आज मैं आपके साथ ऐसी तीन पत्तियां इसमें ऐड करूंगी जिससे आपके बालों को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों आंवले की तरह इसमें vitamin vitamin C, calcium, phosphorus, iron, carotene, vitamin B, fibre और कार्बोहाइड्रेट जैसे तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। आंवले को बालों के लिए वरदान माना जाता है। इसी तरीके से इसकी पत्तियां को भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। इसको आप अपने hair पर यूज़ करके देखिएगा, आपको इतने अच्छे रिजल्ट मिलेंगे कि आपको देखकर हैरान रह जाएंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर दोस्तों ले लेंगे यहाँ पर bhrangRaj यानी कि ghamra। बहुत से लोग इसको ghamra बोलते हैं, बहुत से लोग इसको bhrangRaj के नाम से भी जानते हैं। तो अभी देख सकते हैं आप ये थोड़ा सा ड्राई हो गया था क्योंकि मैंने इसको कल ही तोड़ा था और अभी थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा पड़ रही है, इस वजह से ये थोड़ा सा ड्राई हो गया था, लेकिन कोई बात नहीं, इससे हमें पूरा बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो bhrangRaj है इसको भी ऐड कर देंगे। सारी चीज़ों को, तीनों चीज़ चीज़ों को हम अच्छे से इस मिक्सर जार के अंदर ऐड कर देंगे और इसमें डाल देंगे एक गिलास, मतलब एक छोटा गिलास मैंने पानी का डाला है, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं किया। अगर आप बड़े गिलास से डाल रहे हैं तो आधा गिलास इसमें पानी ऐड करके इसका आपको बिल्कुल फाइन पेस्ट इस तरीके से बना लेना है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर ले लेंगे बाउल और एक छन्नी ले लेंगे। इसकी मदद से ना हम इसका जो सारा जूस है वो हम यहाँ पर निकाल लेंगे। दोस्तों इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है ना ये तीनों चीज़ों चीज़ों को जब आप अपने hair पर लगाएंगे, आपको गारंटी से बोलती हूँ कि आपका एक दिन, एक, एक ही दिन में आपका जो hair फॉल है एक ही दिन में रुक जाएगा। साथ ही आपके बालों की ग्रोथ बढ़ेगी और जो आपके बाल असमय सफ़ेद हो रहे हैं वो भी समस्या आपकी यहाँ पर दूर हो जाएगी। अगर आपके बालों में खुजली वगैरह है या फिर डैंड्रफ की समस्या है, सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। आप तो जानती हैं bhrangRaj हमारे बालों को काला करने में, हमारे बालों की hair growth को बढ़ाने में कितना ज़्यादा मदद करता है। दोस्तों इसमें vitamin D, vitamin E, magnesium, iron, calcium, steroids, polypeptides और प्रोटीन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इससे बाल जड़ से मजबूत बनते हैं। यह स्कैल्प की परेशानियों को भी दूर करता है। दोस्तों bhrangRaj एक औषधीय पौधा है जिसका उपयोग कई प्रकार की बीमारियों के इलाज के लिए भी किया जाता है। यह बालों को झड़ने समेत इन्हें असमय सफ़ेद होने से बचाता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है और hair फॉल को रोकता है। यह बालों को संपूर्ण पोषण देता है। bhrangRaj का इस्तेमाल haircare की जड़ी बूटियों में, आयुर्वेदिक दवाओं में भी किया जाता है। दोस्तों अब आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जूस जो है बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पर निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे दोस्तों यहाँ पर नारियल का तेल। नारियल का तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। इससे हमारे बाल सिल्की शाइनी बनते हैं, साथ ही हमारे बाल ये नेचुरल कंडीशनर की तरह काम करता है जो हमारे बालों को मुलायम और चमकदार बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल गुणों के चलते नारियल का तेल बालों को बैक्टीरिया से सुरक्षा देता है। इसमें बैक्टीरियल hair growth में रुकावट नहीं बनते हैं। स्कैल्प अच्छी रहेगी तो बाल भी घने और सुनहरे बनेंगे। दोस्तों नेक्स्ट हम अपने बालों को यहाँ पर इसमें बालों के लिए इसमें ऐड करने वाले हैं एलोवेरा जेल। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप यहाँ पर इसको ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर लीजिए, या तो आप इसे अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। तो एलोवेरा जेल भी हमारे बालों को मुलायम चमकदार बनाने में, हमारे बालों को सिल्की शाइनी बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। इससे हमारे बालों की ग्रोथ भी बढ़ती है, हमारे बाल मुलायम और चमकदार बनते हैं। जो बाल हमारे रूखे या बेजान हो चुके हैं, अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं तो आपको यहाँ पर इसमें एलोवेरा जेल ज़रूर ऐड कर लेना है। ये नुस्खा हमारा बनकर एकदम रेडी हो गया है। नेक्स्ट दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, जब भी हम अपने hair को वॉश करने के लिए जाएं, नहाने के लिए जाएं, उससे आपको 15 से 20 मिनट पहले आपको इसको अपने hair पर अच्छे से मसाज देनी है। जिस तरीके से हम ऑयल अपने बालों पर ऑयल से मसाज देते हैं, बस आपको उसी तरीके से इसको मसाज करनी है। अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसे पूरी नाइट के लिए भी लगा कर रख सकते हैं। तो दोस्तों इस नुस्खे को आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है डेली डेली, बस आपको यहाँ पर हफ्ते में सिर्फ एक से दो बार इसको यूज़ करना है। इतने में ही आपको बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। अगर आप इससे बहुत ही अच्छे अपने बालों को लंबा घना मजबूत बनाना चाहते हैं तो इसको आपको वन मंथ तक ज़रूर यूज़ करना है। अगर आप यहाँ पर bhrangRaj का ऑयल जो है, अगर आपको देखना है कि किस तरीके से बनाया जाता है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा है दोस्तों, आपके बालों के लिए bhrangRaj बहुत ही अच्छा माना जाता है। तीनों जो मैंने यहाँ पर लीव्स इसमें ऐड की हैं वो हमारे hair growth को बढ़ाने में, उनकी सारी समस्याओं को दूर करने में, या आपके बाल दो मुँहे बाल हो चुके हैं, आपके बालों से डैंड्रफ की समस्या ख़त्म ही नहीं हो रही है, या आपके बालों में बहुत ज़्यादा इचिंग की प्रॉब्लम हो रही है, खुजली है, या आपके बाल झड़ रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो इस नुस्खे को ट्राई करने से सारी समस्याएं आपकी ख़त्म हो जाएंगी। बस आपको इसे यूज़ करना है। यूज़ जब आप इसको करेंगे फर्स्ट टाइम में ही आपको इतने अच्छे रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। जो आपकी यहाँ पर hair फॉल की समस्या है सिर्फ एक बार में ही ख़त्म हो जाएगी। उसके बाद बस आपको इसे बीस दस से पंद्रह मिनट आपको यहाँ पर इसको लगा कर रखना है। कोई भी माइल्ड शैम्पू से अपनी hair को वॉश कर लीजिए। बस video acha लगा हो तो video को like एंड channel को subscribe.